अनकाउंटेबल, नाम से ही पता लग रहा है बच्चों, जिसे हम 1, 2, 3, 5, 7 नहीं कर सकते हैं, जिसका प्लियूरल नहीं बनाया जा सकता है, पर मापा नापा, यानि मेजर किया जा सकता है, कुछ नाउन ऐसे भी होते हैं बेटा, जिसे ना तो गिना जाता है, ना प्लियूरल ना मेजर, फिर भी इंग्लिश उसे क्या मानती है, अनकाउंटेबल नाउन मानती है, यानि अगर हमने अनकाउंटेबल नाउन पहचानना है, तो हमें ये चार बाते याद रखनी है, गिना नहीं जा सकता, प्लियूरल नहीं बनाया जा सकता, मापा नापा या तोला जा सकत पर अगर मेजर नहीं भी किया जा पा रहा तो भी नाउन कैसा है अनकाउंटेबल कैसे मैम गिन नहीं सकते हम पानी को plural नहीं बनता है पानी का मापा जा सकता है पानी को लीटर्स में अब जिसे गिन भी नहीं सकते है plural भी नहीं बनाते है नापते भी नहीं है वो है प्यार honesty, इमानदारी है ना sadness, दुख यानी emotion और feelings uncountable noun माने गए हैं क्योंकि ना तो उन्हें गिना जाता है ना मापा जाता है जबकि पानी uncountable noun है गिना तो नहीं जाता है पर लीटर्स में मापा जा सकता है तो आपने अच्छ से इस बात को ध्यान करना है कि uncountable यानी we can not count it but we can measure it some nouns are there we can not count as well as cannot be measured they are also known as uncountable names आपार पर लीटर्स कैने सहिंगे क्याव्